आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे अडानी विलमार स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक में लोग 40% से 16% के डाउन ट्रेंड पे फंसे हुए हैं और हमारा कंटिन्यूस कमेंट्री इस स्टॉक को लेकर के ये है कि चूंकि दो क्वार्टर वीक रहे हैं, इसके कारण शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग से बचना चाहिए। शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग से बचना चाहिए, लेकिन इस समय लॉन्ग टर्म निवेश को लेकर के एक अपॉर्चुनिटी आपको 360-85 के बीच में दिख सकता है। क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक काफ़ी डिस्काउंट पे दिख रही है। इस सिनेरियो में अगर वीक रिजल्ट आता भी है, इन द लाइन भी रिजल्ट आता है, तो ज़्यादा गिरावट नहीं दिखेगी क्योंकि स्टॉक ऑलरेडी डिस्काउंट पे दिख रहा है। ऐसा ही हमने विप्रो में भी देखा था। तो एपिसोड को आगे बढ़ाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों में शेयर करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहे तो अकाउंट ओपन कर लेंगे। Sunflower oil demand and short analysis by 2023, Adani Wilmar limited, Cargill India private limited, Ruchi soya industry limited जैसे ये कॉमनली न्यूज़ आप चाहें तो इसके एडिटोरियल को भी पढ़ सकते हैं। यहाँ देखें तो कुछ बड़ी न्यूज़ नहीं है। 40 टू 80% के डिस्काउंट फ्रॉम 52 वीक हाई दिख रहे हैं, जो कि ऑलरेडी हमने आपसे कहा। डिलीवरी अभी भी कंटिन्यूस बेटर दिख रही है, टेक्निकल ट्रेंड थोड़ा वीक है और मुझे नहीं लगता है कि जिस प्रकार से इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकडाउन किया है, मिनिमम 424 के लेवल को ब्रेकडाउन ब्रेकआउट करने दे, उससे पहले लॉन्ग करने से बचें। 358 यानी 60 और 85 के आसपास के अपॉर्चुनिटी के लिए ही वेट करेंगे।